दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं CRICKET INDIA और IPL 2023 की स्पेशल कवरेज में आप सभी लोगों का स्वागत है। बीसीसीआई और IPL 2023 में पार्टिसिपेट करने वाली 10 की 10 टीमें फिलहाल पूरी तरह से जोरों शोरों से IPL 2023 की नीलामी की तैयारियों में जुटी है, जहां पर 23 दिसंबर को भारतीय समय अनुसार दोपहर ढाई बजे से कोची में हमें IPL 2023 की नीलामी देखने को मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों इसी बीच सभी आईपीएल फैंस के लिए, आईपीएल फ्रेंचाइजियों के लिए बहुत ही बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही है, जहां पर आप सभी को पता है कि अभी से कुछ टाइम पहले IPL 2023 की नीलामी के रिगार्डिंग बीसीसीआई और आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की मीटिंग हुई थी, जिस मीटिंग में बीसीसीआई ने आईपीएल की नीलामी के रिगार्डिंग काफी सारे बड़े बड़े अपडेट्स जारी किए थे। लेकिन दोस्तों फाइनली अब यहां पर बीसीसीआई ने IPL 2023 के मिनी ऑक्शंस के नए फॉर्मेट को जारी कर दिया और इस वीडियो में हम जानेंगे कि वह इस फॉर्मेट में हमें क्या-क्या बड़े बदलाव बीसीसीआई की तरफ से नीलामी के दौरान देखने को मिले हैं और किस तरह से हमें IPL 2023 का पूरा ऑक्शन देखने को मिलने वाला है। ए टू जेड हर इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तो आपका समय यहां पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे, डायरेक्ट अपने टॉपिक पर आते हैं। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि IPL 2023 की नीलामी में कुल 405 खिलाड़ी पार्टिसिपेट करने वाले, जिनमें 273 भारतीय खिलाड़ी होंगे, 132 ओवरसीज खिलाड़ी होने वाले हैं, 4 प्लेयर एसोसिएट नेशन से पार्टिसिपेट करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को बताया कि एक नए फॉर्मेट के साथ हमें IPL 2023 के मिनी ऑक्शंस देखने को मिलने वाले हैं, जहां पर सेट वाइज नीलामी होने वाली। आप सभी को पता है कि सभी टीमों में लगभग 87 स्लॉट्स है, जहां पर 87 खिलाड़ी हमें IPL 2023 की नीलामी में बिकते हुए नजर आने वाले हैं। और बीसीसीआई ने खुद ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर कंफर्म कर दिया है कि IPL 2023 के मिनी ऑक्शंस के दौरान शुरुआती 13 सेट्स पर वन बाई वन बोली लगेगी और उसके बाद यहां पर आपको बताना चाहूंगा कि एक्सेलरेट राउंड शुरू होगा, जहां पर खिलाड़ियों को स्किप करना शुरू कर दिया जाएगा और अगर वहां पर नीलामी कंप्लीट हो जाती है, सभी स्लॉट्स फुलफिल हो जाते हैं, तो ऐसे में नीलामी को उसी वक्त पर बंद कर दिया जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि सेट वाइज यहां पर नीलामी की शुरुआत होगी, जहां पर फर्स्ट सेट बल्लेबाजों का होने वाला है। 6 बल्लेबाज फर्स्ट सेट में पार्टिसिपेट करेंगे, जो है Mayank Agarwal, Sam Brooks, Ajinkya Rahane, Joe Root, Rilee Rossouw और केन विलियमसन। उसके बाद सेकंड सेट ऑलराउंडर्स का होने वाला है, जहां पर 7 ऑलराउंडर्स मौजूद होंगे, जो है Sam Curran, Cameron Green, Shakib Al Hasan, Jason Holder, Sikandar Raza, Odean Smith और बेन स्टोक्स। उसके बाद बात करते हैं थर्ड सेट की, तो थर्ड सेट विकेट कीपर्स का होने वाला है, जहां पर Tom Banton, Liton Das, Heinrich Klaasen, Kusal Mendis, Nicholas Pooran और फिलिप साल्ट, ये 6 खिलाड़ी पार्टिसिपेट करेंगे। और फोर्थ सेट यहां पर फास्ट बॉलर्स का होने वाला है, जहां पर आपके Chris Jordan, Adam Milne, Jhye Richardson, Ishant Sharma, Reece Topley और जयदेव उनादकट, ये छह खिलाड़ी पार्टिसिपेट करने वाले हैं और इस तरह से सबसे पहले हमें कुल तेरह सेट्स देखने को मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक्सेलरेशन राउंड का इस्तेमाल होगा, जहां पर भाई बचे हुए स्लॉट्स के लिए एक बार फिर से सभी टीमों से टारगेट प्लेयर लिस्ट मांगी जाएगी। उसके बाद दोबारा से नीलामी की शुरुआत होगी और जैसे यहाँ पर सभी टीमों के स्लॉट्स कंप्लीट हो जाएंगे उसी वक्त पर IPL 2023 की नीलामी को ऑफिशियली बंद कर दिया जाएगा। बीसीसीआई ने कंफर्म कर दिया कि अब की बार यहां पर आरटीएम यानी राइट टू मैच कार्ड का इस्तेमाल हमें नीलामी के दौरान देखने को नहीं मिलने वाला है, उसको पूरी तरह से बैन कर दिया गया है। हर टीम को अपने पर्स बैलेंस का 75% हर हालत में नीलामी के दौरान यूज करना पड़ेगा। यहाँ पर टीम कम से कम 17 सदस्य स्क्वाड और ज्यादा से ज्यादा 25 सदस्य स्क्वाड बना सकती है। केवल 8 ओवरसीज खिलाड़ियों को कोई भी फ्रेंचाइजी नीलामी से पहले अपने स्क्वाड्स में शामिल कर सकती है। तो दोस्तों ये बड़े बड़े चेंजेस, बड़े बड़े बदलाव हमें IPL 2023 की नीलामी में बीसीसीआई की तरफ से देखने को मिले हैं, जिसके चलते नीलामी को देखने का जो नजरिया है पूरी तरह से बदल जाएगा। जियो सिनेमा टेलीकास्ट करेगा, नए कैमरा एंगल्स देखने को मिलेंगे। लेकिन आपके मुताबिक कौन बिकेगा सबसे महंगा, भी कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की इस वीडियो में बस इतना ही। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी सब्सक्राइब cricket India. Thanks for watching.